रक्षा बंधन का पर्व जो कि अब बहुत ही नजदीक है ऐसे में आप सभी ने ये सोचना शुरू कर दिया होगा कि साल राखी के पर्व को कैसे खास बनाया जाए बहने सोच रही होगी कि अपने भाई को किस तरह से राखी बांधी जाए तो वहीं भाई भी ये विचार जरूर कर रहे होंगे कि अपनी बहन को उपहार किया दिया जाए जी हाँ आपको बता दे कि तीन अगस्त तो सोमवार के दिन रक्षा बंधन का पर्व है राखी का पर्व जो है वो हर भाई भेहन के लिए बहुत ही ज़्यादा शुब्भ मता है उसके जीवन में जो है वो सुक्ष समरिधी आने लगती है तो अब ध्यान से सुनिएगा कि आपको प्रख्षा बंधन के दिन राशी के अनुसार किस रंग की राखी बांधनी है अगर तो आपके भाई की राशी मेश है तो ऐसे में आपको लाल, नारंगी या सुनहरे रंग की राखी बांधनी है जयो की राशी व्रिषब है उन्हें सिलवर, नीले या बादामी रंग की राखी बांधना शुब्ब होगा या फिर आप चांदी की राखी भी बान सकते हैं मिथुन राशी के भाईयों को अगर आप हरे रंकी अच्छे शेड की राखी बानते हैं तो उनके लिए अच्छा रहेगा करक राशी आप मोती की राखी लेकर आएं चमकीले और हलके बादामी रंकी राखी शुब होगी सिंग राशी सिंग राशी वालों को आप नारंगी सुनहरे या पीले रंकी राशी पीले रंकी राखी उन्हें बांद सकते हैं अगर आपके भाई की राशी कन्या है तो उन्हें आप हरे या राम कलर की राखी को बांधे अगर आपके भाई की राखी तुला है और अगर आपके पास धन्दौलत का अपार भंडार है तो आप डाइमंड, जर्दोजी, खुब सजी धजी और खुबसूरत मल्टी कलर वाली राखी बांद सकते हैं व्रिशब राशी, मजंटा, गुलाबी या सतरंगी रंग की राखी आपको अपने भाई को बांधनी है जिन भाई की राशी धनू है उन्हें ब्राइट पीले या हल्दी रंग की राखी बांधनी है मकर राशी वाले लोगों को परपल, गहरा गुलाबी या गहरे नीले बांधनी है जिन भाई के राशी कुम्ब है उन्हें नीले रंग की किसी भी शेड की राखी बांद सकते हैं चलिए आंत में आपको बताते हैं कि आखिरकार मीन राशी वाले भाईयों के लिए कौन सी राशी शुब रहेगी तो आप इने के सरिया पीला या लाल रंग की राख मक्ता से भर्मे के लिए इस राखी राशी अनुसार ही राखी बांदे एक्स्ट नाइन स्प्रीच्वल से आर्दिक रपोट